हले आवी बार्स में हूँ सर्तास सरू और आप देख रहे हैं सर्तासर की क्लास सो गाईज आज है इंग्लिश का वार यानि की रवी बार और एक बार फिर से मैं आपके लिए लेकर आएहा हूं संदे क lead box drault क्लास की एक और कबाल की वीडियो फिर से मैंने पिक किया आपके प्यार प्यारे कॉमेंट्स दूंगा उनके जवाब अब नोट्बुक और पैनल लेकर बैट जाओ जो चीज काम की लगे उसे नोट कर लेना चलो फिर बिना देर किये वीडियो की शुरुआत करते हैं और पढ़ना शुरू करते हैं आपके कॉमेंट्स तो पहला कॉमेंट मेंने पिक किया है बाला जी का लिखते हैं सौतन को इंग्लिश में क्या कहेंगे देखिए हिंदी में से बहुत सारे रिष्टे होते हैं जिनके लिए खास तौर पर कोई इंग्लिश वर्ड नहीं है जैसे की मौसी, चाची या मामी को इंग्लिश में अंटी कहकर निप्टा देते हैं मामा या चाचा को अंग्रेजी में सिर्फ अंकल कहकर निप्टा देते हैं ऐसे ही सौतन के लिए कोई खास शब्द नहीं है सौतन को अंग्रेजी में बोलते हैं husband's second wife husband's second wife जैसे की वो मेरी सौतन है she is my husband's second wife मैं उसकी सौतन हुँ I am her husband's second wife So husband's second wife का मतलब होता है सौतन अगला सवाल है उत्सव का लिखते हैं Hello sir, my name is उत्सव श्रिवास्तवा Sir, my question is difference between lack and hang Lack और hang में क्या फर्क होता है यहाँ पर आपने typing mistake की है यह आपको पता नहीं ता मैं आपको ठीक कर देता हूँ Lack नहीं, lag होता है क्योंकि hang के साथ क्योंकि आपने पूछा है तो lag नहीं, lag होगा वो कहते हैं न, मेरा यह जो game है यह lag कर रहा है lag नहीं, lag कर रहा है अब फर्क समझ लो, hang का मतलब होता है अटक जाना, रुख जाना एक जगा पे चाहें वो traffic हो, video game हो, video हो, film हो, cd हो, cassette हो कहीं पर रुख गई है, अटक गई है, आगे नहीं बढ़ रही है या game है, आगे नहीं बढ़ रहा है यानि कि वो hang हो गया है mobile है, चली निरा, screen एकदम एकी जगा रुख गई है hang हो गई है lag का मतलब रुखना नहीं होता है, lag का मतलब होता है time से पीछे चलना आप कोई वीडियो आपने कभी देखी होगी जो वीडियो तो चल रही है नॉर्मल लेकिन उसका जो audio वो बाद में आ रहा है लिफ सा पहचान रही है ये तो बोल गया लेकिन आवाज बाद में आ रही है इसका मतलब है उसकी audio lag कर रही है audio lagging हो रही है ऐसी game ह और hanging ये दो अलग अलग चीज़े है अगला सवाल पूचा है टीपू सुल्तान लिखते हैं how are you doing sir I'm doing well thank you so much for asking टीपू could you tell me the use of the very sentences क्या आप मुझे the very का use बताएंगे sentences में बिल्कुर बताऊंगा the very का Hindi में मतलब होता है वही you are the very boy who is dancing in the party तुम वही लड़के हो जो पार्टी में नाच रहे थे I'm the very person who can sing well मैं वही इंसान हूँ जो अच्छा गा सकता हूँ the very mobile वही mobile the very car वही car the very city वही शहर तो the very मतलब वही अगला सवाल पूचा है कमल शर्माने लिखते हैं hello sir how are you I'm fine thank you so much I'm big fan of you मैं आपका बहुत बड़ा fan हूँ my question मेरे सवाल है इस यह सवाल है पास्ट वेट्स बताने के लिए used to WILD कर सकते हैं but future habits बताने के लिए will youhost कर सकते हैं क्या अभी आँधा हूआ हैँ रोकदे I am thankful to you, आपने कहा कि fast reading, increase करने के लिए यानि जल्दी पढ़ने के लिए और जल्दी जल्दी बोलने के लिए, नहीं, बोलने के लिए नहीं, जल्दी जल्दी समझने के लिए, क्या करना पड़ेगा तो दोनों का बता देता हूं, अगर आप जल्दी जल्दी English बोलना चाहते ह तो बोलने के लिए आप news का सहरा लीजे newspaper डेली पढ़ा कीजिए समन में आयए या ना आये आप एक paragraph या एक sobre loudly पढ़िए newspaper मैं से पुराना कोई newspaper बढ़िए और पुरे हफते उसमें loudly loudly जोर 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 से news पढ़ने है daily येवाली exercise कर लो इससा आपकी reading fast हो जाएगी इसके बाद आपने पुछा understanding यानि English समझेंगे कैसे इसमें भी news आपकी help करेगी बट इसमें news पर पढ़ना नहीं है बलकि news English में सुननी है जो भी दिन भर की खबरे होती है एक time बना लो गंटा English का news channel कोई सभी आपका फेवरेट हो उसमें खबरे सुनो समझ आए या ना आए एक महिने के अंदर आपकी understanding में improvement होने लगेगे और अपने आप आप समझने भी लगेंगे ये exercise दोनों कर लेना अगला सवाल पुछाए वसीम एहमद ने लिखते है ये तो यहांपे रहा होगा रही होगी रहे होंगे future के लिए would we use होता है past में future बताने के लिए इसकी हिंदी होती है रहा होता, रही होती, रहे होते मैं पढ़ रहा होता है यार अगर मैं वहां चला जाता नहीं समय में पढ़ रहा होता I would be reading वह जा रहा होता, he would be going तुम आ रहे होते, you would be coming तो यह फरक होता है इसके बाद आपने बुचा में दिल्ली में का रहता हूं तो exact जगा तो नहीं बता सकता लेकिन हाँ मैं आपको यह बता देता हूं कि मेरे घर से जो लाल किला है वो इतनी दूरे कि वहां पर वॉक करके चल के जाये जा सकता है पैदल का है कम से कम डिस्टेंस इतना है और अब अब पैड के बहुत कुछ सीखा है अच्छे प्री पोजिशन से नहीं पूचे है तो एक कर के समझते है तीनों का मतलब होता है अंडर बिनित और वेलो तीनों का मतलब होता है नीचे या के नीचे लेकिन फर्क समझेए जब कोई चीज किसी चीज के के नीच हूले हो वहां under का use करते हैं, जैसे I'm sleeping under the tree, मैं पेड के नीचे सो रहा हूँ, तो मैं पेड के नीचे जरूर हूँ लेकिन touch नहीं हो रहा हूँ, इसलिए under लगाया, I'll park my car under the flyover, मैं अपनी car को flyover के नीचे पार्क करूँगा, तो car flyover के नीचे जरूर है लेकिन touch नहीं हो, इसलिए under लगाते हैं, और बैलो का use करते हैं, जब आपको किसी specific point से नीचे बताना हो, जैसे बैलो 5 years, 5 साल से नीचे, तो 5 साल एक point हो गया, तो से नीचे बता रहे हैं, या बैलो 5 degree, 5 degree से नीचे, तो ये बैलो का use है, हलाकि इस पर मैंने एक वीडियो बना रखी है, preposition वाली वो दे my question is difference between see look and watch, see look and watch में क्या फरक है, आपने कहा का नीचे, आप साथ महिने से वेट कर रही है, बट मुझे थोड़ा सा अच्छा नहीं लग रहा है, क्योंकि जो सवाल आपने पूचा है, वो पिछली में साय, पिछले comment box की 2-3 वीडियो हैं, ऐसी बता चुका हूँ, इसका मतल की हुई ठहरी वी चीज को देखना, इंग्लिश में C कहलाता है, जैसे मैंने ताज महल देखा, रुका हुआ है, ठहरा हुआ है, I saw the ताज महल, C की 2nd form लगा दी, मैं घर देख रहा हूँ, I am seeing the house, और watch लगाते हैं, जो गती में हो, motion में हो, I am watching the race, मैं एक race देख रहा हूँ I was watching the aeroplane में, एक औरता हुआ हुआ जास देख रहा था, क्योंकि गती में है, I am watching the movie, मैं film देख रहा हूँ, क्योंकि film भी गती में होती है, उसकी जो picture होती है, वो motion में चलती रहती है, टीवी के अंदर, और look लगाते हैं, किसी चीज को टक-टकी बानकर या घूर कर देखना I am looking at you, मैं आपको घूर कर देख रहा हूँ, इलनामर, तो यह फर्क होता है, बाकी मैंने वीडियो में बताया है, आप वो जरूर देखा किजिए, अगला सवाल पूचा है, add a public comment ने लिखते है, what is the difference between negotiation and bargaining, negotiation and bargaining में क्या फर्क होता है, देखिए फर्क है, negotiation का हिंदी में मतलब होता है, मोल भाव, bargaining की जाती है, सरीव लेन दिन, पैसे के मामले में, जैसे कई मार्केट में गए, मोल भाव कर लिया, जी इतने पैसे नहीं इतने लगा रहा हो, तो यह क्या है, bargaining हो गई, मेरी मम्मी बहुत अच्छी bargaining करती है, 100 रपे की चीज बता है, कोई 5 रपे मे लिती हैं, उसे, बार्गिन हो गई, लेकिन नेगसियेशन ना सरीव मार्केट या लेन दिन में, बलकि किसी भी काम में हो सकता है, किसी शर्त में हो सकता है, या किसी गेम में हो सकता है, मतलब हो नेगसियेशन है, समझाता है, लड़ाई हो गई, हम आपस में समझाता कर लिय यानि हमने negotiation कर लिया कपड़े एक ड्रेस थी कौन पहने का पार्टी में से कौन पहन कर जाएगा ठीक हमने negotiate कर लिया वह तुम पहले लेना तो समझोता कर लेना अपस में negotiation कहलाता है यानि negotiate कर लेना समझोता कर लेना अगला सवाल पूछाए तेजस हिंदुस्तानी गेमर ने लिखते हैं इन सब का कहीं से पिक कर लिया है किसी पार्ट में से यह ऐसे लिखा होगा boy seven years old out with father यानि कि एक साथ साल का लड़का अपने पापा के साथ बाहर गया तो आपने old out उठा लिया वीच में से seven years old out था वो चले कोई बात नहीं लेकिन old out कोई phrase special नहीं होता है लेकिन जहां से आपने उठाए हो पूरा sentence आप लिखा किजिए तर समझ आएगा screamed screamed का हिंदी में मतलब होता है चीख मारना चिलाना जोर से you're screaming तुम बहुत चिला रहे हो stammer stammer का हिंदी में मतलब होता है हकलाना हो गया आपका अच्छा अगला सवाल है रोहित का लिखते है sir as or because दोनो क्योंकी का अर्थ दरशाते है बताईए किस condition में किस को लगाएं तो किस कंडिशन में कौन सा लगा ये कह रहे हैं कि as or because दोनों का हिंदी में मतलब होता है क्यो क्योंकि लेकिन दोनों की जो क्या कहा आपने दोनों का अर्थ दर्शाते दोनों का दोनों का मतलब कहीं ना कहीं बैठता है क्योंकि अब मैं आपको एक एक करके समझाता हूं विकर्स का जैसे विकाउस लिखार विकर्स का हिंदी में मतलब होता है क्योंकि I'm not going to the office because it's raining मैं office नहीं जाओंगा क्योंकि बारिश हो रही है the father is coming because mother is calling पापजी आ रहे क्योंकि मम्मी बुला रही है तो क्योंकि और दूसरा है as, as का मतलब क्योंकि नहीं होता है as का मतलब होता है जैसा कि as it's raining I'm not going to the office जैसा कि बारिश हो रही है मैं office नहीं जा रहा हूं यानि यहीं वज़ा है कि मैं office नहीं जा रहा हूं so आप as और because का एक दूसरे की जगाउस कर सकते हैं as वाला थोड़ा hard पड़ता है क्योंकि वो शुरू में लगाए जाता है अब because वाला easy है थोड़ा बीच में लगके easily बन जाता है तो लोग उसका ज़्यादा use करते हैं कोई इसा भी कर सकते हैं आप चाहें दो अगला सवाल Salish ने पूचा है लिखते है वो जादा सही है जिसका हिंदे मतलब होता है कहीं फ़स जाना बल-दल में फ़स जाना परेशानी में फ़स गया या किसी situation में फ़स गया so ED वाला सही है अगला सवाल लिखा यदूवंशन my question मेरे सवाल है चक्का जाम कोई English में क्या कहते है चक्का जाम अभी Saturday यानि कल ही की दिन की बात है जब चक्का जाम हुआ तक किसानों के द्वारा तो अब English के जितने भी इंडिया में अख़बार चपते हैं सबने English के अख़बारों की बात कर रहा हूं किया English वालों ने आप English में चक्का जाम को चक्का जाम ही बोल सकते हैं देर ऊस्जब इस बर्वा तक किसानों के द्वारे फॉर्ण नर्ड को कि की हडों होता क्या है ये बता दीजे कि what's wrong have I done का use किसी भी singular subject या किसी के नाम को नाम लेकर mention करें तो कैसे करेंगे मैंने क्या बिगाडा है या मैंने क्या बुरा किया है यह कह रहें कि I की जगा कोई singular person रख सकते हैं आपको फिर दो changes करने पड़ेंगे एक तो I हटा के singular person रखना पड़ेगा दूसरा have हटा के has रखना पड़ेगा क्योंकि है singular के साथ आता है what's wrong have I done with you मैंने तुम्हारा क्या बिगाडा है what's wrong has she done with you उसने तुम्हारा क्या बिगाडा है what's wrong has Ram done with you राम ने तुम्हारा क्या बिगाडा है सो आप ऐसे बना सकते हैं हैस के साथ अगला सवाल है अक्षाय का लिखते हैं मेरा पैर गर्म पानी से जल गया है इसको इंग्लिश में क्या कहेंगे इसको इंग्लिश में आप बोल सकते हैं मालाग गाट बॉर्ण्ट विद विद हाट वॉर्डर my leg got burnt यानि कि मेरा पैर जल गया है with hot water यानि कि गर्म पानी के साथ with लगाते हैं के सादा मिन से जल गया है यही मतलब हुआ उसका तो आप इसको इस तरीके से बोल सकते है अगला सवाले कृष्णा का कृष्णा लिखते हैं सत्ष्रियकाल सर जी सत्ष्रियकाल जी मेरा कृष्ण यह है कि हमें अपने घर पर क्या लिखना चाहिए home, house या cottage for example मुझे Krishna house लिखना चाहिए या Krishna home लिखना चाहिए love you so much sir जी love you too my idea Krishna आपने सवाल पूचा है कि home, house, cottage में फर्क क्या है और मैं अपने घर पर लिखको कर दो, cottage का मतलब होता है एक तरीके के जोपड़ी लेकि नॉर्मल जोपड़ी नहीं वो फट्टो टॉली नहीं luxury टाइप जोपड़ी जो होती हो cottage कहलाती है तरीके से बस cottage में समय लो छट जो होती है पकी नहीं होती है उसे cottage बोलते है तो एक तरफ करो फर्क में है home और house में मैंने पहले भी बताया फिर बता देता हूँ कि home और house में ये फर्क होता है कि जिस घर में दो situation समझो जिस घर में या तो एक से ज़ादा परिवार रहते हों जैसे ताउजी भी है, ताई भी है, चाचा भी है चाची भी है, मौसा भी है, मौसी भी है या सब रह रह रहे है, मिल के, मिल जोल के जॉइन फैमिली रह रही है, तो ऐसे घर को एक तो house बोलते है, या फिर किसी घर में बहुत सारे कमरे हो, floors हो बहुत सारे, तो उसे भी house बोलते है बहुत सारे floors हो या फिर बहुत सारे कमरे हो तो उसे एक तो house बोलेंगे joint family हो या बहुत सारे कमरे या बहुत सारे floor हो और home बोलते हैं जिसमें जादा कमरे ना हो जादे जादे तीन या चार कमरे हो और एक single family रहती हो यानि कि nuclear family रहती हो separate family रहती हो तो उसे home बोलेंगे अब आप देख लीजी अगर आप joint family में है या आपका बहुत बड़ा घर है जिसे बहुत सारे bedrooms, बहुत सारे drawing room, बहुत सारे lobbies हैं तो आप फिर यहाँ पे Krishna home कर सकते हैं, Krishna house कर सकते हैं नहीं तो आप Krishna home से भी उसको पुकार सकते हैं अगला सवाल पूचा है, आरती ने लिखती है hello sir, hello sir, hi arty I am huge fan of your मैं आपकी बहुत बड़ी fan हूँ थैं कि so much आरती sir, newspaper जैसे हिंदुस्तान टाइम, टाइम सफ इंडिया etc. टाइम के साथ SQ लगाते हैं, कजब का सवाल है आपका बहुत पॉइंट वाला सवाल है टाइम का मतलब होता है समय लेकिन अखबारों में लिखा होता है हिंदुस्तान टाइम्स, या टाइम्स ओफ इंडिया या टाइम्स ओफ अमेरिका ऐसे बहुत सारे अखबार चपते हैं दुनिया में और हमारे देश बहारत में भी ये टाइम्स क्यों लगा होता है देखे टाइम्स अगर उसका बहुचन बनाए जाए टाइम्स का बहुचन होता है टाइम्स तो एक तो ये चीज़ लोगों के दिमाग में हैगी लेकिन मैं आपको बता देता हूँ अच्छी और बुरी दूनो दा टाइम्स अफ इंडिया यानि इंडिया गटनाए ऑफ इंडिया भारत की मतलब कुल मिला के वो नाम एक जैसे ही होते है सभी अख़वारों के तो वो ट्रांसलिशन एकी बैठेगी सो वहाँ पर घटनाए कहा गया है अच्छा दुर घटना जो होती है वो बुरी होती है लेकिन घटना जो होती है वो अच्छी और बुरी दोनों हो सकती है तो अख़वार में इसी तरह से अच्छी और बुरी दोनों घटनाए होती है दोनों तरह की खबरे होती है तो इसलिए उसे The Hindustan Times यानि कि हिंदुस्तान में घटी हुई घटना है यह अखबार का नाम है The Times of India यानि इंडिया में घटी हुई घटना है यह नाम दिया गया है तो Times का यहाँ पर क्या मतलब है घटना है I'm sure कि आपको यह जानकर बहुत मज़ा है और बहुत सारी knowledge भी मिली होगी आप दूसरों से पूछना जड़ा टाइमस का क्या मतलब होता है देखते हैं वो आपको बता पाते है अनि अगर बता पाते है तो guys यह था आजकर अविवार special session जो कि हर अविवार को आता है आप इसे बहुत सार प्यार देता है I'm sure कि आप इसका ऐसे ही wait भी करते होंगे अपनी प्यार-प्यारे comments ऐसे ही करते रहा किजिए किसी भी वीडियो में comment कीजिए अपना सवाल पूछिए और उसके नीचे लिखिया Hashtag Ask Sata Sir मैं पूरे हफते के last minute Saturday को सारे comments पिक करता हूँ उसमें से choose करता हूँ फिर उसके वपर वीडियो बनाता हूँ आपके जवाब देता हूँ और जिनके जवाब नहीं दे पाता हूँ I'm really sorry क्योंकि इतने सारे हजारो comments के जवाब एक वीडियो में देना possible नहीं आप समझ सकते हैं मैं कोशिश करूँगा उन्हीं के comment में जाकर उनके जवाब देने की तो अब प्लीज इस वीडियो के सब के साथ share कीजेगा टू मिलियान होने में बस थोड़े से बाकी हैं उसे भी कर दीजेगा दोस्तों से करवाईएगा रिष्दारों से करवाईएगा शेयर कीजेगा सब्सक्राइब भी करवा दीजेगा जाद जाते इस वीडियो को एक प्यार असा लाइक दे कर जाना